Uttarakhand में चल रहा सियासी सस्पेंस खत्म हो गया है और मुख्यमंत्री Tirath Singh Rawat ने रात 11 बजे राजभवन पहुंचकर गवर्नर बेबी रानी मौर्य को अपना इस्तीफा सौंप दिया है, जिसके बाद Tirath Singh Rawat ने केंद्रीय नेतृत्व का आभार जाहिर किया। उन्होंने कहा कि संवैधानिक संकट के चलते इस्तीफा देना उचित समझा और केंद्रीय नेतृत्व का धन्यवाद करना चाहूंगा। उन्होंने विधायक, सांसद, मंत्री और मुख्यमंत्री तक पहुंचाया। तीरथ सिंह के इस्तीफे के बाद अब साफ है कि Uttarakhand को नया मुख्यमंत्री मिलने वाला है। इसके लिए आज दोपहर में 3 बजे बीजेपी विधायक दल की बैठक बुलाई गई है।
चुनाव आयोग के कारण 151, 164 धारा के अंतर्गत जो एक संवैधानिक संकट था और उस संवैधानिक संकट के कारण उन स्थितियों को देखते हुए, मद्देनजर रखते हुए मैंने अपना इस्तीफा मुख्यमंत्री पद से देना उचित समझा और मैं अपने केंद्रीय नेतृत्व का, माननीय वरिष्ठ नेतृत्व का बहुत आभारी हूं और धन्यवाद करना चाहूँगा कि नेतृत्व ने मुझे समय समय पर विभिन्न दायित्व दिए।
कोविड आने के कारण परिस्थिति बदली है। चुनाव आयोग ने कोविड के कारण कहा कि अब हम चुनाव नहीं करा पाएंगे। उसी परिस्थितियों में, क्योंकि ऐसी परिस्थितियों में चुनाव कई बार हुआ है देश के अंदर, लेकिन जब परिस्थिति कोविड की हो जिसके कारण ये निर्णय हुआ है, तो तब हम लोगों ने भी उचित समझा कि हम एक संवैधानिक संस्थान जो निर्णय लिया है उसका पालन करें और इस प्रकार मुख्यमंत्री ने आज इस्तीफा दे
हाँ हेलो, कौन?
सर, नया नेता आप
दिया।
मुख्यमंत्री कौन होगा?
विधानमंडल दल से, विधायकों से होगा या गैर विधायक हो सकता है फिर?
आलोक भैया अभी बाइट हो रही है, बाद में बात करिए।
विधायकों में से होगा।
Uttarakhand में आज बीजेपी विधायक दल की बैठक होनी है और Tirath Singh Rawat के सीएम पद से इस्तीफा देने के बाद ये बैठक बुलाई गई है। बैठक में Uttarakhand के नए सीएम के नाम का ऐलान हो सकता है और पार्टी से जुड़े हुए सूत्रों की माने तो मौजूदा मंत्रियों में से ही किसी एक को Uttarakhand की कमान मिल सकती है। सीएम पद की दौड़ में जो नाम सबसे आगे चल रहे हैं उनमें satpal Maharaj, Dhan Singh Rawat, बिशन सिंह चुफाल और पुष्कर सिंह धामी के नाम शामिल हैं। Uttarakhand के मुख्यमंत्री को लेकर आज विधानमंडल दल की बैठक होने जा रही है और वहीं सीएम हाउस के बाहर सन्नाटा पसरा है। कोई भी पदाधिकारी और कार्यकर्ता यहां नजर नहीं आ रहा। सियासी उथल पुथल के बीच जी मीडिया संवाददाता ने सीएम हाउस का जायजा लिया।
मुख्यमंत्री Tirath Singh Rawat के अपने पद से इस्तीफा देने के बाद Uttarakhand के नए मुख्यमंत्री की तलाश तेज हो गई है। आज भाजपा विधानमंडल दल की बैठक है। उसके पहले आपको ये दिखा दें कि ये सेफ हाउस है और यहीं पर Tirath Singh Rawat फिलहाल कामकाज यहीं से करते थे, यहीं पर रहते थे। आज यहाँ पर पूरी तरह से सन्नाटा है और ना तो मंत्री, पदाधिकारी या कार्यकर्ताओं के यहाँ पर आने का सिलसिला चल रहा है, पूरी तरह से खामोशी है। ये बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री के तलाश को लेकर जो विधानमंडल दल की बैठक होगी वो 3 बजे होगी और उस बैठक में ये तय किया जाएगा कि आखिर Uttarakhand का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। और जिस तरह से अभी रायशुमारी चल रही है, ऐसे में कई नाम चर्चाओं में है। देखना ये होगा कि आखिर मुख्यमंत्री के तौर पर किसके नाम पर मुहर लगती है और किसे Uttarakhand के मुख्यमंत्री बनाया जाता है। कैमरा पर्सन संदीप बडुला के साथ मैं रामानुज, जी मीडिया, Dehradun.
तो सवाल यही है कि Uttarakhand का अगला सीएम कौन, और सीएम की रेस में कई नाम चर्चाओं में बने हुए हैं। ग्राफिक्स के जरिए आपको बताते हैं। पहला नाम सामने आ रहा है Dhan Singh Rawat का। इसके साथ ही पर्यटन मंत्री satpal Maharaj का नाम भी चर्चाओं में है। पुष्कर सिंह धामी, ये वो नाम है जो कि रेस में बताए जा रहे हैं। और इसके साथ ही हरक सिंह रावत का नाम भी चर्चाओं में बना हुआ है। तो आपको बता दें कि पिछले 3 दिनों से मुख्यमंत्री Delhi में ही डटे हुए थे और उसके बाद एकाएक 36 घंटों तक वो अपने घर में ही मौजूद रहे, सीधे निकले और उसके बाद बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की और उसके बाद उन्होंने अपने इस्तीफे की पेशकश की। रातों रात वो राजभवन भी गए, राज्यपाल से मुलाकात की और उसके बाद इस्तीफा भी सौंप दिया। आज विधानमंडल दल की बैठक बुलाई गई है, लेकिन ये छोटा प्रदेश, उसके बावजूद भी 10 मुख्यमंत्री अभी तक मिल चुके हैं प्रदेश को और सिर्फ और सिर्फ एक नाम यानी कि नारायण दत्त तिवारी जो थे, एनडी तिवारी, उन्होंने ही सिर्फ 5 साल का कार्यकाल पूरा किया और इसके अलावा कोई भी मुख्यमंत्री अभी तक। बातचीत के लिए सीधे रुख करेंगे Dehradun का, जहां से हमारे साथ हमारे सहयोगी कुलदीप नेगी इस वक्त जुड़ गए हैं। कुलदीप, एक बार फिर से Uttarakhand में अस्थिरता का माहौल देखा जा रहा है, अस्थिरता का संकट पैदा हो गया है। फिलहाल कैसी हलचल Dehradun में इस वक्त आपको नजर आ रही है? अगला सीएम कौन, चर्चाएं इसी बात पर अब।
Dehradun पहुंचेंगे। उसके बाद ये भी चर्चाएं हैं, जो सोर्सेज हमारे बता रहे हैं कि कुछ विधायकों के साथ वो रायशुमारी कर सकते हैं और तकरीबन 3 बजे के आसपास का जो वक्त है वो बीजेपी कार्यालय में विधानमंडल दल की बैठक का है। विधानमंडल दल की बैठक होगी जिसमें कि पार्टी शीर्ष नेतृत्व का जो निर्णय होगा, जो फैसला होगा, उसको सभी विधायकों के सामने रखा जाएगा। इस वक्त हालांकि हलचल पार्टी कार्यालय में नहीं है, लेकिन दिन चढ़ने के साथ ही ये हलचल भी शुरू हो जाएगी और विधायकों का जो पहुंचने का सिलसिला है वो Dehradun में शुरू हो चुका है। चर्चाएं कई सारी चल रही है। इसमें अगर विधायकों में से बात की जाए तो विधायकों में से कई नाम ऐसे हैं कि जो इस वक्त माने जा रहे हैं कि उनको इस वक्त जिम्मेदारी दी जा सकती है या फिर जो रेस में है। रेस में सबसे पहला नाम satpal Maharaj का आ रहा है। इसके अलावा डॉक्टर Dhan Singh Rawat जो कि सरकार में उच्च शिक्षा मंत्री है, उनका भी नाम सामने आ रहा है। बिशन सिंह चुफाल पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, कैबिनेट मंत्री हो रहे हैं और तीरथ सरकार में भी कैबिनेट मंत्री की जिम्मेदारी उनके पास रही, उनका नाम आ रहा है। ये चर्चाओं में ये भी सामने आ रहा है कि क्या बीजेपी, क्योंकि वक्त बहुत ज्यादा नहीं है, अब जब वक्त ज्यादा नहीं है तो ऐसे में क्या जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, क्या उनके नाम पर भी विचार कर सकते हैं? हालांकि अभी चर्चाओं में है।
बिल्कुल कुलदीप, देखना होगा कि क्या नए मुख्यमंत्री का जो ऐलान है वो विधायकों में से किया जाता है या फिर सांसद में से।
दूसरी बात, अगर सांसदों
और